नमस्कार दोस्तों दोस्तों iQOO Z5 smartphone India में लॉन्च होने वाला है। तो चलिए आज के इस वीडियो में इसी पर हम बात करेंगे। तो आप वीडियो को लाइक करके चैनल को SUBSCRIBE कीजिए और वीडियो को बिना स्किप किए हुए पूरे एंड तक देखिए, तभी आपको यहाँ समझ में आने वाला है। चलिए वीडियो को स्टार्ट करता हूँ। दोस्तों iQOO Z5 smartphone India में लॉन्च होने वाला है और ये फ़ोन 5G होगा, प्लस में आपको मल्टीपल 5G बैंड के साथ आएगा। लेकिन इसमें जो आपको कुछ स्पेसिफिकेशन है वो आपको काफ़ी ज़्यादा निराश करने वाला है। तो चलिए आज के इस वीडियो में इसी पर हम बात करेंगे, तो आप वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों iQOO Z5 smartphone है वह बिल्कुल iQOO Z3 के जैसा ही होने वाला है, मतलब वही आपको सेम टाइप का डिस्प्ले देखने को मिलेगा। इस फोन में आपको एमोलेड डिस्प्ले नहीं दिया जा रहा है और ये जो डिस्प्ले का स्पेसिफिकेशन है ये बिल्कुल कंफर्म सा ही हो गया है कि iQOO Z5 5G smartphone में आपको LCD display देखने को मिलेगा। हालांकि डिस्प्ले का जो क्वालिटी है वह पहले से बहुत ज़्यादा बेटर होगा और 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट भी होगा, 240 का टच सैम्पलिंग रेट भी होगा। लेकिन यहाँ पर जो डिस्प्ले है वह LCD ही होने वाला है। यह बहुत ही बेकार चीज़ हो जाता है। मुझे उम्मीद था कि iQOO Z5 में सुपर एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलेगा, लेकिन ऐसा यहाँ पर बिल्कुल भी नहीं होने वाला है। लेकिन iQOO Z5 है, इसका प्राइसिंग काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है, इसलिए इस फोन में आपको LCD display दिया जा रहा है। तो आपने यहाँ पर डिस्प्ले का स्पेसिफिकेशन जान लिया। उसके बाद बात करें प्रोसेसर का, तो दोस्तों इसमें आपको स्नैपड्रैगन का 778G देखने को मिलेगा, जो कि एक 5G processor है और इस प्रोसेसर के साथ और भी कई सारे फ़ोन हैं जो इंडिया में इसी मंथ में लॉन्च होने वाले हैं। हालांकि iQOO Z5 है, इसका प्राइसिंग काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है। हो सकता है एक ब्रांड आपको 21,000 में देखने को मिले, इसलिए इस फोन में आपको LCD display दिया जा रहा है। उसके बाद अदर स्पेसिफिकेशन की बात करें तो दोस्तों इस फोन में आपको पाँच हज़ार एम एच का बैटरी देखने को मिलेगा और बॉक्स में आपको 44 वाट का ही चार्जर देखने को मिलेगा। इस फोन में यानी iQOO Z5 में आपको साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट दिया जा रहा है। मुझे यहाँ पर लग रहा है कि iQOO Z5 को लेकर लोगों के मन में जो इंटरेस्ट था वो शायद थोड़ा सा कम हो सकता है, बिकॉज उस टाइप का स्पेसिफिकेशन आपको iQOO Z5 में देखने को नहीं मिला है जैसा लोग iQOO से एक्सपेक्ट कर रहे थे। तो जिस तरीके से इसका जो स्पेसिफिकेशन है डिस्प्ले वगैरह का, उस हिसाब से मुझे लग रहा है कि यहाँ पर जो iQOO Z5 है या काफ़ी किलर प्राइस में लॉन्च होने वाला है, तभी आपको इस टाइप का स्पेसिफिकेशन देखने को मिल रहा है। वैसे ये फ़ोन है वह सितंबर के मंथ में ही लॉन्च होने वाला है और सितंबर के मंथ में आपको Mi 11 Lite NE 5G smartphone भी लॉन्च होने वाला है। तो यहाँ पर जो Mi 11 Lite NE 5G smartphone है इसमें भी आपको सेम स्पेसिफिकेशन देखने को मिल रहा है, लेकिन Mi 11 Lite NE 5G smartphone में आपको सुपर एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलेगा और प्राइसिंग भी काफ़ी क्लियर होने वाला है। तो ये जो सितंबर का मंथ है, इस मंथ में आपको बहुत सारे ऐसे फ़ोन हैं जो स्नैपड्रैगन 778G पे लॉन्च होने वाले हैं और काफ़ी इंटरेस्टिंग प्राइसिंग में लॉन्च होने वाले हैं। और कई सारे ऐसे फ़ोन हैं जो स्नैपड्रैगन 778G पर पहले से लॉन्च हो चुके हैं, तो उसका प्राइसिंग है वह डाउन होने वाला है ये सब फ़ोन लॉन्च होने के बाद। तो यहाँ पर जो iQOO Z5 है वह उतने अच्छे स्पेसिफिकेशन के साथ नहीं आ रहा है, बिल्कुल iQOO Z3 जैसा ही है, सिर्फ यहाँ पर आपको प्रोसेसर चेंज देखने को मिलेगा और कुछ थोड़ा बहुत चेंज होगा। बाकी iQOO Z5 में आपको स्टूडियो स्पीकर वगैरह देखने को मिलेगा, हेडफोन जैक वगैरह देखने को मिलेगा और 64 मेगापिक्सल का ए आई ट्रिपल कैमरा पीछे की तरफ से होगा और फ्रंट में आपको 16 मेगापिक्सल का ही सेल्फी कैमरा देखने को मिलेगा। और यहाँ पर जो फ्रंट है उसमें आपको टीनी पंच होल दिया जा रहा है।
तो यहाँ पर काफ़ी इंटरेस्टिंग हो जाता है। लेकिन यहाँ पर जो iQOO Z5 है इसका अगर डिस्प्ले सुपर एमोलेड होता तो ये फ़ोन और भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग हो सकता था। वैसे अगर फ़ोन एलसीडी के साथ आता है तो भी अच्छा है, लेकिन इसका प्राइसिंग काफ़ी कम होना चाहिए, तभी जाके थोड़ा सा अच्छा हो सकता है। तो यहाँ पर जो iQOO Z5 है वह इंडिया में इसी मंथ में लॉन्च होगा और प्राइसिंग जो है वो आपको 21,000 ही होने वाला है। तो यहाँ पर प्राइसिंग काफ़ी अच्छा है कि स्नैपड्रैगन 778G वाला प्रोसेसर आपको 21,000 में देखने को मिल रहा है। ये चीज़ें काफ़ी इंटरेस्टिंग हो जाता है, लेकिन अदर स्पेसिफिकेशन के साथ आपको यहाँ पर मैनेज भी करना पड़ रहा है। तो बस यही है कुछ iQOO Z5 जो इंडिया में लॉन्च होने वाला है। तो बस आज की इस वीडियो में ही बताया था। उम्मीद करता हूँ आपको बेहतरीन तरीके से समझ में आएगा। इसके बावजूद भी अगर आपको कोई प्रॉब्लम है तो आप हमसे comment करके पूछ सकते हो। धन्यवाद।